Hi friends, welcome back to Education India. तो यहाँ पर बहुत ही बड़ी खबर आ चुकी है पाकिस्तान से, क्योंकि पाकिस्तान पर बताया जा रहा है कि भारत का जल्दी बहुत ही बड़ा अटैक हो सकता है और पाकिस्तान पूरी तरह से नक्शे से गायब हो सकता है। यह हमारा नहीं बल्कि पाकिस्तान का कहना खुद आया है और पाकिस्तान की जिस प्रकार से गीदड़ भभकियां आ रही है उस प्रकार से तो अब यही लग रहा है कि पाकिस्तान नक्शे से गायब हो ही जाएगा बहुत ही जल्द। तो क्या है पूरी की पूरी खबर, उसको बताएंगे आपको एक एक करके, इसलिए आप ये वीडियो भी पूरा का पूरा देख लीजिए ध्यानपूर्वक लास्ट तक, ताकि आपको पता चले कि आखिरकार पीएम मोदी का किस प्रकार से है बड़ी बात पाकिस्तान को लेकर और किस प्रकार से पाकिस्तान यह कह रहा है कि अब हम नहीं बचने वाले हैं भारत देश से। तो पूरी की पूरी जानकारी देखने के लिए वीडियो भी पूरा का पूरा देख लीजिए। लेकिन उससे पहले हम भी आपसे एक छोटी सी गुजारिश करना चाहते हैं कि यदि आप कोई भी जानकारी ऐसी सबसे पहले प्राप्त करना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, जिसके लिए आपको वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, आपको उसको दबाना है और जैसे आप उस सब्सक्राइब बटन को दबाएंगे तो पास ही में आएगा एक घंटे का निशान, उसको भी आपको जरूर दबाना है ताकि आपको ऐसी हर एक जानकारी सबसे पहले मिल जाए और आपको सबसे पहले पीएम मोदी की जो भी हो नई खबर उसके बारे में जानकारी मिले। और साथ ही में जो है आप इस वीडियो को अपना सपोर्ट भी जरूर दीजिए, जिसके लिए आपको वीडियो को लाइक और शेयर करना होगा। लाइक करने से आपका सपोर्ट वीडियो को मिलेगा और शेयर करने से वीडियो आपके जो भी भाई बहन मित्र है उनके पास भी पहुंच जाएगा और उनको भी पता चलेगा कि अब पाकिस्तान की खैर नहीं, क्योंकि मोदी जी आ चुके हैं एक्शन में। तो चलिए देख लेते हैं अभी पूरी की पूरी जानकारी कि किस प्रकार से पाकिस्तान यहां पे नहीं बचने वाला है भारत देश से और पाकिस्तान पूरी तरह से होने वाला है अब नक्शे से गायब भी। तो आतंक की जड़ पाकिस्तान अब होगा खत्म, क्योंकि पाकिस्तान हर बार आतंक को करता है पैदा और अब आतंक नहीं होगा यहां पे कभी भी विश्व में। और इसी कारण जो है अब आतंक की जड़ पाकिस्तान पूरी तरह से हो सकता है नस्त नाबूद, क्योंकि यहां पर मोदी सरकार आ चुका है एक्शन में और मोदी सरकार ने इसी कारण जो है जम्मू कश्मीर से धारा तीन सौ सत्तर को हटाया था ताकि आतंक को किया जाए पूरे देश से ही खत्म। और अब यहां पर चाहता है भारत देश यह भी कि पूरे विश्व से भी आतंक को हटा दिया जाए और इसी कारण जो है यहां पर पाकिस्तान को भी पूरे देश से यानी कि पूरे विश्व से हटा दिया जाए और ऐसी यहां पे योजना चल रही है, ऐसा कहना आया है इमरान खान का। इमरान खान का यह कहना है कि पाकिस्तान पर जल्दी परमाणु बम से हमले करने की यहां पर बात आई है भारत देश की तरफ से और भारत देश अब यहां पे एक बहुत ही बड़ा प्लान तैयार कर रहा है पाकिस्तान को पूरे देश विश्व से हटाने की, यह बात कहना है यहां पे इमरान खान की। किस प्रकार से ये बात कही है चलिए देख लेते हैं पूरी की पूरी विस्तृत रूप से जानकारी के साथ। और आपको बता रहे थे कि पाकिस्तान अब क्यों घबरा रहा है भारत देश से, क्यों भारत देश से इतना बौखलाया हुआ है यहां पे पाकिस्तान।
तो पाक के पीएम का आया बड़ा बयान, कहा कि भारत देश कभी भी कर सकता है हमारे ऊपर अटैक। ये बात कहना है यहाँ पर पाक के पीएम का। और उन्होंने बताया है कि पाक का यहाँ पर कभी भी पूरी तरह से जो है खेल खत्म किया जा सकता है, लेकिन उन्होंने फिर बात यह कही है कि यदि हमारे ऊपर अटैक होता है तो हम भी कड़ा जवाब देंगे और हम भी भारत पर हमला करेंगे। देखिए किस प्रकार से दे, दे रहा है यहाँ पे इमरान खान भारत देश को गीदड़ भभकी और किस प्रकार से बौखलाहट नजर आ रही है इमरान खान के बयान में। तो यहाँ पर फिर से बौखलाया हुआ इमरान खान भारत को दे रहा है बहुत ही बड़े यहाँ पे जो है हमले की धमकी। यहाँ पर देखिए युद्ध की धमकी मिली है प्रधानमंत्री जो कि पाकिस्तान के इमरान खान उनकी तरफ से, और उन्होंने कश्मीर के मुद्दे पर जो है बहुत ही बड़ा सवाल उठाते हुए यहाँ पर अब जो है चुप्पी को बंद किया है और यहाँ पर जो है बहुत ही बड़े हमले की धमकी दे दी है जो कि उनके नाम पर ही है आतंकिस्तान, यानी कि पाकिस्तान से नाम रख दे भले ही आतंकिस्तान जो कि उनके नाम में है। और आतंक का यहाँ पे बहुत ही बड़ा जो देश है वह पाकिस्तानी है, ऐसा पाकिस्तान के लोगों का खुद का ही कहना है कि आतंक की जड़ जो है पाकिस्तानी है। और अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि आतंक की जड़ ही पाकिस्तान है, क्योंकि इमरान खान ने भारत को दिए बहुत ही बड़े युद्ध की धमकी और उन्होंने बताया है कि हम युद्ध छेड़ देंगे अब कश्मीर के मुद्दे पर। तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने कश्मीर के मुद्दे पर विश्व समुदाय की चुप्पी पर सवाल उठाते हुए बहुत ही बड़ा बात कही है कि वह कश्मीर की आवाज बनेंगे और मुद्दे को संयुक्त रूप राष्ट्र सहित हर वैश्विक मंच पर उठाएंगे। इसके साथ इमरान ने कश्मीर को लेकर युद्ध की धमकी भी दे डाली है भारत देश को और कहा है कि अब भारत देश यहां पर नहीं रहेगा और विश्व में गायब हो जाएगा। ऐसी युद्ध की धमकी दी है इमरान खान ने, जो कि यहां पर जो है भारत देश का हिस्सा था, यानी कि पाकिस्तान कहा जाए तो पूर्णतः उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत देश का हिस्सा था और अब यहाँ पे वही हिस्सा जो है दे रहा है धमकी जो पहले भारत ही था, यानी कि पाकिस्तान आतंक का एक बहुत ही बड़ा नाम भारत को धमकी दे रहा है। लेकिन अब यहां पर जो है मोदी सरकार भी एक्शन में नजर आ रहे हैं और बताया जा रहा है कि भूटान से बहुत ही बड़ा ऐलान कर सकते हैं यहां पे पाकिस्तान के आतंक को लेकर। और बताया जा रहा है कि भूटान के दौरे में कुछ बड़ा फैसला देखने को मिल सकता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, यह सूत्रों का कहना आ चुका है। तो यानी कि यहां पर पीएम मोदी जी भी पूरी तरह से एक्शन में है और मोदी जी भी बहुत ही बड़ा फैसला ले सकते हैं शांति को लेकर। और बताया जा रहा है कि आतंक को पूरी तरह से भूटान में एक बहुत ही बड़ा ऐलान आ सकता है और नष्ट किया जा सकता है यहाँ पे आतंक को पूरी तरह से, यानी कि पाकिस्तान पर एक बहुत ही बड़ा फैसला आ सकता है। और इसी के साथ आपको बताएं तो इमरान खान ने क्या बड़ी बात कही थी, चलिए देखते हैं। तो इमरान खान ने मुजफ्फराबाद में पाकिस्तान के कस्बे वाले कश्मीर की विधानसभा के एक विशेष सत्र को संबोधित करते हुए बताया कि पाकिस्तान और भारत के बीच कोई युद्ध होता है तो उसका जो है बहुत ही बड़ा जिम्मेदार विश्व समुदाय होने वाला है। और उन्होंने कहा है कि कश्मीर और पाकिस्तान पर विश्व की नजर चल रही है कि किस प्रकार से यहाँ पे कश्मीर पर जो धारा हटाई गई है वह एक तरह से कहें तो पूरी तरह से विरोध में रही है कश्मीर के लोगों की, ऐसा कहना आया है यहाँ पर इमरान खान का। और इसीलिए ये बात कही है कि कश्मीर और पाकिस्तान पर पूरे विश्व की नजर है। उन्होंने कहा है कि मैं कश्मीर की आवाज को हर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर उठाने वाला दूत बनूंगा। इमरान ने यह भी कहा है कि यदि पाकिस्तान के खिलाफ भारत कोई आक्रामकता दिखाता है तो उनका देश पूरी तरह से जवाब देगा, ताकत के साथ जवाब देगा। ये बात कही है यहां पर इमरान खान ने और अपनी गीदड़ भभकी दे दिए फिर से यहां पर इमरान खान ने। और इसी के साथ एक बहुत ही बड़ी खबर यह भी है कि पाकिस्तान के सेना प्रमुख ने भी बहुत ही बड़ी गीदड़ भभकी दी है भारत को आज और बताया है कि यहां पर हमले की है पूरी तैयारी हमारी तरफ से। तो यहां पर देखिए बड़ी बात क्या आई है पाकिस्तान के सेना प्रवक्ता की तरफ से, तो उन्होंने बताया है कि कश्मीर पर है परमाणु बम के खतरे का यहां पर पूरी तरह से संकेत, और उन्होंने ये बात कहते हुए बहुत ही बड़ी गीदड़ भभकी दी है भारत देश को। चलिए देखते हैं क्या कहा है। तो पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह मोहम्मद कुरैशी ने शनिवार को कहा कि पाकिस्तान अपने विदेशी कार्यालय में एक कश्मीर सेल बनाएगा। उन्होंने कहा है कि मुख्य राजधानियों की पहचान की जाएगी और सभी दूतावासों में एक कश्मीर डेस्क की बनाई जाएगी। तो ये बड़ी खबर आ रही है यहां पर भारत में कश्मीर मुद्दे को लेकर पाकिस्तान की तरफ से, और ये ब्रेकिंग न्यूज है क्योंकि यहां पर पाकिस्तान की एक बार फिर से बौखलाहट देखने को मिल रही है इमरान खान के बाद पाकिस्तान की सेना की तरफ से भी। और इसी के साथ आपको बताएं तो यहां पर राजनाथ सिंह की भी एक बहुत ही बड़ी बात आ चुकी है कि यदि परमाणु बम होता है, परमाणु हमला होता है तो पहले सामने वाले करेंगे, हम बाद में करेंगे, हमारी तैयारी अभी पूरी है, हम भी कर सकते हैं अटैक, लेकिन सामने वाले से यदि अटैक हुआ तो हम भी कम नहीं है, हम भी अटैक कर देंगे। ये राजनाथ सिंह की बात है और राजनाथ सिंह ने भी एक बहुत ही बड़ा कड़ा जवाब पाकिस्तान को दिया है और पाकिस्तान के आतंक को मुंह तोड़ जवाब राजनाथ सिंह जो कि रक्षा मंत्री है हमारे वर्तमान स्थिति में, उन्होंने बताया है। राजनाथ सिंह ने बताया है कि परमाणु बम हमारे पास भी है 130 से 140 और हम भी हमला कर सकते हैं। और आपको बताएं तो परमाणु बम की स्थिति में वर्तमान में विश्व में जो है सातवें नंबर पर है भारत और वहीं छठे नंबर पर जो है पाकिस्तान है। 140 से 150 जो है परमाणु बम है वर्तमान स्थिति में पाकिस्तान के पास और वहीं 130 से 140 परमाणु बम है वर्तमान स्थिति में भारत के पास। लेकिन भारत कभी कमजोर नहीं पड़ने वाला है, भारत कभी भी जो है पाकिस्तान पर अटैक कर सकता है, ऐसा इमरान खान ने भी कहा है। और जैसा कि हम बता दें आपको तो पाकिस्तान की स्थिति जिस प्रकार से पूरी तैयार है उसी प्रकार भारत की भी परमाणु बम को लेकर पूरी स्थिति तैयार है, ऐसा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की तरफ से कहा गया है। इस प्रकार से यह थी पूरी की पूरी बड़ी खबर जो कि यहां पर पाकिस्तान के परमाणु बम को लेकर आई थी और पाकिस्तान की तरफ से एक बहुत ही बड़ी गीदड़ भभकी को लेकर आई थी और बताया जा रहा है कि पाकिस्तान पर अब बहुत ही बड़ा हमला हो सकता है भारत देश के द्वारा।
और यहाँ पर आपको बताया तो पाकिस्तान पर जो बड़ा यहाँ पर आतंक को कम करने को या फिर आतंक को पूरी तरह से शांत करने के लिए भूटान से ये बड़ा फैसला मोदी सरकार द्वारा आ सकता है, ये कहना आ चुका है पूर्णतः सरकारी सूत्रों का। और उन्होंने ये बात बहुत ही बड़ी कही है और बताया जा रहा है कि यह समझौता जो चल रहा है भूटान में वह यहाँ पर कश्मीर मुद्दे को लेकर आज हो रही है बड़ी बैठक। और बताया जा रहा है कि कश्मीर मुद्दे पर आज बहुत ही बड़ा फैसला आ सकता है। और यहाँ पर कश्मीर मुद्दे पर जो है भूटान में पूरी तरह से सरकार यानी कि मोदी गवर्नमेंट बहुत ही बड़ा फैसला ले सकती है और आतंक को पूरी तरह से चुप और शांत कर सकती है विश्व समुदाय में। तो इस प्रकार से यह थी पूरी की पूरी बड़ी खबर और आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक शेयर जरूर जरूर करिए ताकि ये जानकारी वो आपके भाइयों बहनों मित्रों के पास भी पहुंच जाए और उनको भी पता चले कि पाकिस्तान अब नहीं रहने वाला है इस विश्व में, पाकिस्तान अब पूरी तरह से विश्व से हो जाएगा गायब। तो इस प्रकार से पूरी की पूरी यह थी जानकारी यहां पर बहुत ही बड़े युद्ध को लेकर। तो यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक शेयर जरूर जरूर करिए और साथ ही में हमारे चैनल को भी जरूर जरूर सब्सक्राइब करिए ताकि आपको आगे भी ऐसी मोदी गवर्नमेंट की जानकारी या फिर इंटरनेशनल न्यूज हर एक सबसे पहले मिल जाए। तो इसलिए बस नहीं था, आप सभी भाइयों बहनों मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।